गुद मॉर्निंग टॉर्स नेक्स जो अपना टॉपिक है वो आता है को इनके बाद इस्फेयर ठीक है इस्फेयर होता है आपकी बॉल की शेप का यह आपको सरकल लग रहा होगा लेकिन सरकल और इस्फेयर में डिफ्रेंस होता है सरकल होती है आपकी रिंग और इस्फेयर होत ना कोई total होता है ना मैं curve होता है तो बॉल होता है तो बॉल करना कोई curve होई नीष सकता है आप खुछ दिमान तक हुझता है उसमें कोई 4D व्लेत से से होता है इसलिजा उसका surface ही गवा केवल वो हो गता है 4Pi2R स्क्वेर्ड और उसका volume होता है 4PiR q आल यहां पर क्या होती है रेडियस ठीक है अब यह तो हो गया पर स्फेर अब आता है स्फेर के बाद आपके पास एक नया टॉपेश खेमी स्फेर ठीक है हेमी स्फेर में क्या होता देखो कि अगर मैं किसी बॉल को बीच में से काट दूँ ठीक है तो इसी शेप की आईगी तो हेमी स्फेर होता है आपके पास यह होता है आपके पास हेमी स्फेर आप इसको हेमी स्फेर यह स्फेर भी बोल सकते है अब इसमें भी फॉर्मुले होता है इसमें फर्स फॉर्मुला होता है और सर्फेस एरिया का देखो इसक फॉर्मृर्ण पास होता है इसका फॉर्मृर होता है और सिरू बोधर को इस्फेर नहीं वोदा यह स्फ 94 होता है उपरवाले यह देर ना पड़ता है तो यह होता है 2 pi r square plus pi r square मतलब total 3 pi r square and last formula होता है volume का ठीक है volume volume जो square की होती है 4 upon 3 pi r cube इसकी हो जाएगी जस्त आदी 2 upon 3 pi r cube यह कुछ formula होते हैं आपके sphere and hemisphere के अब एक next topic आता है spherical shell hemispherical shell वो अपर next class में करेंगे पर अपन थोड़ा सा इसके example देखते square and hemisphere के तो आपकी बुक्ता जो है वो example number 12 कह रहा है कि find the surface area of the sphere of radius 7 cm एक sphere है जिसका surface area find करना और radius आपको दे रखिए 7 cm example number 12 sphere की बात कर रहा है radius दे रखिए 7 cm चीक है और आप से क्या पुछा surface area surface area का formula इस पेर के 4 pi r square यानि 4 into 22 upon 7 into 7 into 7 देखो 7 से 7 cancel आप लोगो का है मैं कि 822 into 7 को परवनेंट याद कर लो 154 होता है और 154 को 4 से मल्टिप्लाय किया तो आएका 616 cm square ठीक है यह आपके पास जो है इसके easy question आंदे और देखते हैं आपन next example जो आपकी बुक का example पर 14 देखते हैं आपन कि a spherical ball of lead has a radius of 5 cm एक spherical ball है लेड की जिसकी radius है 5 cm how many lead balls of 5 mm can be formed तो उस 5 cm की lead की radius वाली lead की ball से 5 mm की मैं कितनी balls छोटी छोटी बना सकता हूं ठीक है देखो आपको यहाँ बोला है कि आपके पास 5 cm की एक लेड की ball है उस lead की ball से आपको छोटी छोटी 5 mm की जो है बॉल्स बनाई है तो सबसे पहले example number 14 lead radius of lead ball उसको अपन R1 से denote करेंगे तो रेडियस है आपके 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 पास 5 cm ठीक है और दूसरी रेडियस है lead, radius of small lead balls equals to 5 mm ठीक अब आपको कुश्चन में क्या कि रहे है कि इस lead की ball से मैं कितनी बहुत छोटी छोटी पना सकता हूं कि 5 mm की तो यहां पे आपके पास यह संटीमेटर में रखा है आपके पास जो ऑप्शन है तो संतीमें चेंज कर दो तो तो अगर इसको इसको से ब्ल्टिप्लाइट तो इसे ङा जाएगय आपको 50 मिलीमिटर JUL अब आपको नंबर ओफ स्मॉल लेड़ बो जब्ली अनबर ओफ स्मॉल लेड माल्स निकाले है नमबर ओफ और इसला के लाइड न्याड़् निख dispens пой अब yum Connor effective क्या कैसे निकाने मीड बढ़ेवाले वॉल्यम परो चोटे वालेigram बढ़ा कोंशही है आपना की मौल तो लीहो एक स्मौल धबाल तो लीथ की बॉल्यम क्या हो जाएगा अपने पास 4 upon 3 pi r1 cube upon इसका क्या हो जावा छोटी वाली का ये भी इसमें रिखल किये 4 upon 3 pi r2 cube 4 upon 3 pi से pi गया तो क्या बचा आपके पास r1 cube upon r2 cube तो देखो r1 की value है आपके पास centimeter वाली लिया millimeter वाली millimeter वाली सबको आप millimeter ले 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 हो 50 into 50 into 50 upon इसकी value है 5 into 5 into 5 ये इससे गया 10 times ये भी इससे गया 10 times और ये भी इससे गया 10 times तो आपके पास आएगा 10 into 10 into 10 यानि की thousand small lead balls ये आपके पास answer आएगा तो ऐसे easy questions है देखो एक पर example करते है next example number जो है example number 16 the surface area of two spherical ball is four ratio 9 आपके पास दो spherical ball जिनके surface areas का ratio दे रखता है ठीक है find the ratio of the earth volume तो उनके volumes का ratio find करो देखो कैसे करेंगे आपके दे रखा है किस surface area first upon surface area second इनका ratio दे रखता है four ratio 9 तो इनके volume का ratio आपको बताना है तो देखो surface area का formula क्या होता है square के 4 pi अगर 2 आपके पास square तो एक की radius आप r1 माल लो upon 4 pi दूसरे वाले की radius r2 माल लो जो कि पागे रख रहा है आपको 4 upon 9 यह 4 से 4 गया, पाई से पाई गया तो यह आपके पास आगया r1 upon r2 का square equals to 4 upon 9 अब इदर से square हटा दो, तो दर कैसे जाएगा under root, तो r1 upon r2 equals to 4 upon 9 का under root then r1 upon r2 equals to 2 upon 3 आपके पास क्या बचेगा r1 upon r2 आगया लेकिन आपको r1 upon r2 ना find तरके volumes का ratio find करना है तो now volume 1 upon volume second ठीक है, ratio, volume का formula 4 upon 3 pi r1 cube pi r1 cube upon 4 upon 3 pi r2 cube pi से pi गया, 4 upon 3 से 4 upon 3 गया तो आपके पास आया r1 cube upon r2 cube r1 upon r2 आपके पास 2 upon 3 है तो आपके तरक 2 upon 3 का cube यानी 8 upon 27 यानी 8 ratio 27 आपके पास इसका answer आजाएगा अब जो next है historical shell और कुछ आपके पास example से वो अपन next lesson करेंगे Thank you class तो हैंगेOk कि स्थ मेरी टेशा क्या है है और कि खापके पासभर यापके पासबावागागे